तो सबसे पहले मैं उसकी बॉड़ी मिजरमेंट का एक रफ्सकश बना लूँगा और फिर मैं बाद में बाखे साथ डिटेल्स को एड करूँगा ताकि अगर कोई मिस्टेक होती हो तो मैं उसको एजली एरेस कर सकूँ और पेपर को भी ज्यादा डेमिज ना हो और इनकी के ल बेस बना लूँगा और फिर मैं उसके बाद पैंसी कलर से सेट सेट करूँगा जिससे मेरा रिजल्ट काफी ज़्यादा स्मूथ हो जाता है लेकिन बता दू मैं यहाप में नॉर्मल बोर्ड मार्करस का उसका तो वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो लाइक कर देना म तुम्हां मिलुँँगा अगे लिडियो में तुक तक किले बाइबाए